नमस्कार दोस्तों, इस महीने की पहली तारीख को यानी फर्स्ट नवंबर 2019 को Statue of Unity को बने एक साल पूरा हो गया है। तो मुझे लगता है सही टाइम रहेगा ये एनालाइज करने के लिए कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, क्या ये सक्सेसफुल रहा या फिर ये एक फेलियर था। आइए पूरे डेटा को देखकर करते हैं इसकी एनालिसिस। और मैं आपको बताना चाहूंगा इस वीडियो में आपकी अपनी जिंदगी के लिए एक पर्सनल फाइनेंस का लेसन भी रहेगा जो आप इस Statue से सीख सकते हैं। आइए देखते हैं। जो official press release statue of unity की तरफ से 11 नवंबर को निकली थी, उसमें डेटा दिया गया है कि 31 अक्टूबर 2018 से लेकर 1 नवंबर 2019 के बीच में, यानी एग्जैक्टली एक साल के बीच में इसे देखने 27 Lakh टूरिस्ट आए। 2.7 मिलियन टूरिस्ट इसे पहले साल में देखने आए। इनसे जो revenue जनरेशन हुआ, जो पैसे की कमाई हुई इन टूरिस्ट की वजह से, वो एक साल में थी 80.65 Crore Rupees. अप्रोक्सीमेट करके मैं कह देता हूं 80 Crore Rupees इस Statue ने कमाए अपने पहले साल में। मेरी जो एस्टिमेशंस थी पिछले साल के वीडियो में, ये नंबर उससे कहीं ज्यादा है। मैंने अंदाजा लगाया था कि ऑन एवरेज अराउंड 1 मिलियन लोग इसे देखने आएंगे पर ईयर और 35 Crore Rupees पर ईयर की revenue जनरेशन होगी इससे। तो क्या इन नंबर्स को देखकर हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि Statue of Unity एक प्रॉफिटेबल और एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट रहा? किसी भी Investment का सक्सेस और प्रॉफिटेबिलिटी देखने के लिए आपको Return on Investment देखना होता है। Return on Investment होता है कि कितने पैसे आपने लगाए और कितने पैसे आपको पर ईयर वापस मिल रहे हैं उससे। तो 3000 करोड़ रुपए Statue of Unity पे लगाए गए, पर ईयर 80 Crore Rupees वापस आ रहे हैं। इसको परसेंटेज में निकालोगे 2.7% रिटर्न ऑफ Investment है Statue of Unity का। इस 2.7% के क्या मायने हैं? अगर 3000 करोड़ रुपए आप बैंक में डिपॉजिट करा देते तो आपको Savings Bank Account में 6% का रिटर्न ऑफ Investment मिलता। बात समझ रहे हो? अगर इतने सारे पैसे आप सिर्फ बैंक में पड़े रखते तो भी वो Statue of Unity से ज्यादा प्रॉफिट जनरेट कर लेते, बस बैंक में रखे रखे। और इससे भी ज्यादा क्रिटिकल फैक्ट आप देख सकते हैं इन्फ्लेशन रेट में। दोस्तों आपको पता ही होगा कैसे इन्फ्लेशन की वजह से टाइम के साथ साथ पैसे की वैल्यू कम होती रहती है। For example as a fact अगर मैं आपको बताऊं, 1984 में अगर आपने 1 लाख रुपए कमाए थे और वो 1 लाख रुपए आपने कैश अपने घर में रख लिए, तो 2016 में अगर आपने उस कैश को यूज नहीं किया तो उस 1 लाख की वैल्यू होगी सिर्फ 7,400 रुपीस इन्फ्लेशन की वजह से। पिछले 10 सालों में अगर आप इंडिया का एवरेज इन्फ्लेशन रेट देखोगे तो वो अराउंड 5% होगा। और ये बात समझ लो दोस्तों, अगर किसी भी चीज की return on investment inflation rate से भी कम है तो आपको नुकसान हो रहा है, वहां पे आपके पैसे की बर्बादी हो रही है अगर ऐसा हो रहा है तो। और यही चीज दोस्तों Statue of Unity के साथ भी है। Inflation rate 5%, statue of unity का Return on Investment 2.7%। और ये Return on Investment मेंटेन करना बहुत मुश्किल होगा। मुझे लगता है फ्यूचर में ये और नीचे ही गिरेगा। और इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब ये है कि ये जो 3000 करोड़ रुपए बर्बाद किए गए हैं ये कभी भी वापस नहीं आने वाले हैं। ये अपनी cost कभी भी रिकवर नहीं कर पाएगा इन्फ्लेशन की वजह से। पहले साल तो फिर भी 2.7% का रिटर्न मैनेज हो गया, लेकिन आने वाले सालों में दोस्तों मेरी राय में और भी कम होता रहेगा, क्योंकि ये पहला साल है, हाइप ज्यादा थी लोगों में इसके बारे में।
कि अच्छा Statue of Unity है, कोई नया मॉन्यूमेंट खुला है, तो जो लोग इंटरेस्टेड थे वो एक साल में देखा होंगे और आने वाले सालों में टूरिस्ट नीचे ही गिरेंगे। और इसकी इतनी एडवर्टीजमेंट भी करी गई थी, आपने देखा होगा कहां दिल्ली मेट्रो से लेकर चेन्नई में इसकी एडवर्टीजमेंट देखने को मिलती थी। इसके ऊपर ऑफिशियल फिगर नहीं है एज ऑफ नवंबर 2019, लेकिन जनवरी 2019 का एक ऑफिशियल फिगर है जिसमें बताया गया था कि पहले दो महीनों में दो करोड़ रुपए खर्च किए गए थे Statue of Unity को की एड्स देने में, लोगों के सामने पब्लिसिटी करने में। अब इसके ऊपर आप एम्प्लॉयज को पे करने की cost, रिपेयरिंग cost और मेंटेनेंस cost और जोड़ लो। और मेंटेनेंस की बात करें दोस्तों तो पिछले एक साल में Statue of Unity में फ्लडिंग भी हो गई थी जब इसके आसपास बारिश हो रही थी। तो जब आसपास थोड़ी सी बारिश हुई और इसके Statue के अंदर जो एरिया था, व्यूइंग एरिया था, वहां पर फ्लड हो गया था। जब इनसे पूछा गया कि ऐसा क्यों हो रहा है तो ये कहते हैं कोई डिफेक्ट नहीं है, हमने डिजाइन ही इसे ऐसा किया, ये डिजाइन ही ऐसा है कि ऐसा होगा यहां पर। दूसरा और सुनो, इन्होंने दो करोड़ रुपए और खर्च किए एक और Statue बनाने में, Statue of Unity के आसपास के एरिया में। पता है किसका? डायनासोर का Statue बनाने में, एक तीस फीट लंबा डायनासोर का Statue बनाने में इन्होंने दो करोड़ रुपए और लगाए और एक हफ्ते के अंदर अंदर वो Statue गिर भी गया। मतलब <laughs> पहले तो ये डायनासोर का Statue क्यों बना रहे हैं कि Statue of Unity को देखने लोग नहीं आ रहे, जो एक और Statue खड़ा करने लग गए, उस पर पैसे लगाने लग गए। और फिर क्वालिटी भी ऐसी बनाई कि दो करोड़ रुपए खर्च करके भी ये Statue गिर गया। इस तरह की क्वालिटी का मतलब है कि आने वाले कुछ सालों में ये समझ लो मेंटेनेंस और रिपेयरिंग पर काफी खर्चा हो सकता है। कुल मिला के बात यह है कि इस एक साल के डेटा को देखकर यह प्रूव हो गया है कि ये Statue of Unity कितनी बड़ी पैसे की बर्बादी है। लेकिन सरकार इस बात को कभी एडमिट नहीं करेगी। सरकार में बैठे मिनिस्टर्स दोस्तों, मैं आपको क्या बताऊं, इतनी बड़ी बड़ी फेकू बातें करते हैं, आप भी हैरान हो जाओगे सुन के। पीयूष गोयल जी कहते हैं अगले चार पांच सालों में Statue of Unity हर साल एक लाख करोड़ revenue जनरेट करेगा। एक लाख करोड़। थोड़ी सी मैथ्स देख लेते हैं इसके रिगार्डिंग भी। मुझे पता है पीयूष गोयल जी को मैथ्स इतनी पसंद नहीं है क्योंकि उनके हिसाब से आइंस्टाइन ने ग्रेविटी डिस्कवर करते वक्त कभी मैथ्स इस्तेमाल नहीं करी थी, लेकिन
Don't get into those maths. Those maths have never helped Einstein discover gravity.
Piyush ji देखिए मैथ्स काम आती है। मतलब ये जो आप बड़ी बड़ी फेकू बातें करते हैं ना, इन चीजों को एक्सपोज करने में काम आती है मैथ्स। अगर हम एज्यूम करें 27 लाख विजिटर्स हर साल आ रहे हैं Statue of Unity में एक लाख करोड़ रुपए जनरेट करने के लिए, एक लाख करोड़ रुपए डिवाइडेड बाय 27 लाख होता है 3.7 लाख रुपीस, यानी हर विजिटर को 3.7 लाख रुपीस की टिकट खरीदनी पड़ेगी अगर इतने पैसे जनरेट करने हैं तो। और दूसरा ये लोग क्या करते हैं, अपनी गलतियों को छुपाने के लिए फर्जी खबरें फैलाते हैं, झूठे व्हाट्सएप फॉरवर्ड्स फैलाते हैं। तो एक ऐसा ही फेक व्हाट्सएप फॉरवर्ड जैसा पोस्टर वायरल चला गया था जो कहता है कि देखो ताजमहल से ज्यादा विजिटर्स Statue of Unity में आ रहे हैं। इस पोस्टर में लिखा है कि ताजमहल में पर ईयर सिर्फ सात लाख पचास हजार लोग आए देखने, Statue of Unity में छब्बीस लाख लोग आए देखने। यह चीज साफ साफ झूठ है। लोकसभा डेटा के अकॉर्डिंग ताजमहल में एक साल में 2016 से 17 का जो एक साल था उसमें 60 लाख विजिटर्स आए थे। तो Statue of Unity के 27 लाख से कहीं ज्यादा है अभी भी ये नंबर, ऑलमोस्ट डबल है ये नंबर। और आप गेस कर ही सकते हो कि कौन ऐसी झूठी खबरें फैलाता है। इस पोस्टर पर ही लिखा हुआ है नेशन विद नमो। आपको याद होगा नेशन विद नमो एक बहुत ही पॉपुलर फेसबुक पेज है जो मोदी की तारीफ करता है। इस फेसबुक पेज ने दोस्तों इलेक्शंस के टाइम पर एक करोड़ से ज्यादा रुपए खर्च किए फेसबुक एड्स में, ऐसी एड्स में जो झूठा प्रोपेगेंडा फैलाती हैं, लोगों को ब्रेन वॉश करती हैं। अब ये जो एक करोड़ वाला फिगर है ना, ये आप खुद भी कंफर्म कर सकते हैं। हर फेसबुक पेज कितने पैसे स्पेंड करता है एड्स पर, ये पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन है। आप फेसबुक पेज पर जाइए, वहां पे आई बटन पे क्लिक कीजिए, आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने पैसे उस फेसबुक पेज ने एड्स में लगाए होंगे। और इस पेज ने एक करोड़ से ज्यादा रुपए लगाए हैं जो ऐसी झूठी खबरें फैलाते हैं। लेकिन खैर टॉपिक पर वापस आते हैं। मैंने कहा था इस वीडियो में आपके लिए एक financial tip है, हो सकता है ऑलरेडी वो समझ गए हो आप क्या है। ये टिप ये है कि कहीं पर भी अगर आप पैसे इन्वेस्ट करते हैं और वहां का return of investment inflation rate से कम होता है तो ये आपके लिए पैसे का नुकसान है, ये समझ लेना आप। जैसे कि कोई आपका दोस्त है जो कहता है मेरे बिजनेस में पैसे लगा, मैं तुझे पर ईयर इतने पैसे वापस दूंगा, हर साल तुझे इतने का प्रॉफिट दूंगा वहां पर। तो आपको यह देखना है वहां पर कितने पैसे आपने लगाए और कितना परसेंटेज उसका आपको पर ईयर वापस मिल रहा है। तो ये एक छोटी बट बहुत ही बेसिक पर्सनल फाइनेंस की टिप है जो हर जगह वैलिड है, चाहे पैसों को गोल्ड में, Property में, एफडी में या Mutual Funds में इन्वेस्ट करें। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, कुछ इन्वेस्टमेंट्स ऐसी होती है जिनमें आपको सिर्फ पैसों की सेंस में आपको रिटर्न ऑफ Investment नहीं देखना होता। कुछ इन्वेस्टमेंट्स ऐसी होती हैं जो आपको अलग-अलग तरीकों से रिटर्न्स दे सकती हैं, जैसे कि Property खरीदना हो गया। अब Property आपको रहने के लिए घर भी दे रही है, तो उस सेंस में वो एक बेटर रिटर्न ऑफ Investment हो गई, अगर सिर्फ पैसे की सेंस में नहीं देखे तो वहां पर। ऐसे ही हमारी सरकार अगर हमारे टैक्स के पैसों को स्कूल्स बनाने में, हॉस्पिटल्स बनाने में यूज करती है और वहां पे पैसों के सेंस में रिटर्न ऑफ Investment इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन हमारे को बेटर फैसिलिटीज मिल रही है, हम अपने बच्चों को वहां पर स्कूल में पढ़ने के लिए भेज सकते हैं, जो उन बेटर फैसिलिटीज को यूटिलाइज कर सकते हैं एक बेटर एजुकेशन लेने में, तो उस सेंस में एक अच्छी रिटर्न ऑफ Investment है वहां पर और एस्पेक्ट्स में। अब मुझे पता है कुछ लोग क्या कमेंट करेंगे यहाँ पर, वो लोग कहेंगे देखो पैसों के सेंस में Statue of Unity हो सकता है इतनी अच्छी रिटर्न ऑफ Investment ना हो, लेकिन वो एक बहुत अच्छी टूरिस्ट साइट है, वो लोगों को जॉब्स दे रही है, वहां पे कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रही है उसकी वजह से। लेकिन ये लॉजिक फिट नहीं बैठता दोस्तों, क्योंकि अगर वही मेन पर्पस था, अगर लोगों को जॉब देना, एम्प्लॉयमेंट देना ही मेन पर्पस था, तो इसको और सेंस में भी और बेटर तरीके से दिया जा सकता था। सरकार एक स्किल डेवलपमेंट सेंटर खोल सकती थी Statue बनाने की जगह, जिससे कि और ज्यादा लोगों को जॉब्स मिल पाती। फिर कुछ लोग कहेंगे देखो लेकिन एक टूरिस्ट अट्रैक्शन तो बना ही, तो लोगों को रिटर्न ऑफ Investment मिल रहा है अपना इंजॉयमेंट के सेंस में, एक टूरिस्ट अट्रैक्शन को एंजॉय करने के सेंस में। लेकिन ये बात भी फिट नहीं बैठती, क्योंकि अगर सिर्फ एक टूरिस्ट अट्रैक्शन के पॉइंट से पैसे लगाने थे तो इसको और बहुत अच्छे तरीकों से लगाया जा सकता था। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है दोस्तों ये जो वीडियो मैंने बनाया था जटायु Statue के ऊपर, सिर्फ 100 करोड़ में एक बहुत ही बेटर टूरिस्ट अट्रैक्शन इन्होंने बनाई है। इस वीडियो पे क्लिक करके आप देख सकते हैं उसे। तो उम्मीद है दोस्तों आप भी मेरी बात से यहां पर एग्री करते हैं। इस वीडियो को शेयर कीजिए अगर आप सहमत है तो। चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।